Rhea Ripley and Damian Priest की आज जैसी रॉ में पिटाई हुई ना, मेरे हिसाब से बैश इन बर्लिन में काफी ज्यादा धमाके फूटने वाले हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं W H Monday Night Raw हो चुकी है खत्म। एंड गाइस इसके अंदर हम लोगों ने एक से बढ़कर एक सेगमेंट देखे। एंड में दोस्तों रॉ जो थी ऑफ एयर चलेगी, लेकिन चूंकि आप देख रहे हैं डब्ल्यू एच जी, हम बात करेंगे रॉ के बाद क्या हुआ, रैंडी ऑर्टन ने क्या किया रॉ की बिल्कुल एंडिंग में। तो वीडियो को दोस्तों एंड तक जरूर देखेगा। प्लस दोस्तों जे ऊसो काफी अनसीरियस है इस वक्त हर एक स्टोरी लाइन को लेकर, even tribal chief Roman Reigns को भी लेकर। लेकिन क्यों, चलिए डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रॉ की शुरुआत की। रॉ की शुरुआत आज की रॉ ऑरलैंडो फ्लोरिडा से लाइव थी, जिसके अंदर सबसे पहली एंट्रेंस देखने को मिलती है एपेक्स प्रेडेटर रैंडी ऑर्टन की। रैंडी ऑर्टन आया और गाइस रैंडी ऑर्टन वहां आते सार लास्ट वीक की बात करने लग जाते हैं। ये चीज कहते हैं कि लास्ट वीक जो कुछ आप लोगों ने देखा, किस तरीके से गंथर जो है मेरे फादर ग्रैंडफादर की बात करता है और फिर आरकेओ कहता है जो कि कहीं कहीं ना कहीं मुझे काफी खुशी दे गया। इस दौरान दोस्तों गंथर की एंट्री होती है। गंथर ये चीज कहते हैं कि देखो मैं आप लोगों से एंड रैंडी से सिर्फ एक बात कहना चाहता हूं। लोग काफी ज्यादा बू कर रहे थे गंथर को, तो गंथर कहते हैं ये बात है shut up and listen to me. देखो रैंडी, तुमने चीजों को काफी सीरियस बना दिया, काफी पर्सनल बना दिया है और बैश इन बर्लिन में अब मेरे पास कोई ऑप्शन नहीं है कि मैं तुम्हें खूनी मैच में छोड़ूं। सीधे सीधे धमकी दी है कि बैश इन बर्लिन के एंड जैसे में जब गंथर जीत जाएंगे तो वहां रैंडी खून से लथपथ हो गए, सीधे धमकी दी। और फिर दोस्तों रैंडी ऑर्टन की हंसी छूट गई। रैंडी ऑर्टन दोस्तों वहां ये चीज कहते हैं, तो वादा ये भी रहा कि जो मोस्ट थ्री डेंजरस लेटर है जो कि लास्ट वीक तूने खाया भी है वो तुझे फिर से लगेगा। इस दौरान दोस्तों हमें चीज देखने को मिलती है कि गाइस इससे पहले इनकी भिड़ंत हो पाती, हम लोगों को दोस्तों पीछे से लुडविग काइजर अटैक करते हुए नजर आ जाते हैं। और गाइस फिर गंथर को मौका मिल जाता है। गंथर दोस्तों एक क्लोज लाइन धर देते हैं रैंडी ऑर्टन को और फिर उनके ऊपर लुडविग काइजर के साथ टॉन्ट करते हैं। तो पहले सेकंड में दोस्तों जो हमारे अपने रैंडी पिट गए थे और मेन इवेंट कंफर्म हो गया था, जहां Ludwig Kaiser versus Randy Adam Pearce ने कंफर्म कर दिया था। हम लोग देख रहे हैं दोस्तों इसके बाद शेमस का मैच। शेमस का मैच दोस्तों काफी तगड़ा था आज का। सच्ची बात बताऊं पुराने वाला शेमस याद आ गया। वो आज पीट डन को फेस करते, पीट डन को दोस्तों उन्होंने काफी तगड़ा पीटा, लेकिन पीट डन भी पीछे नहीं हटे। एक जगह पर उन्होंने हाथ बांध दिया वहां शेमस का जो रिंग पोस्ट रहता है उसके टर्न बकल पर, और गाइस शेमस ने वही उखाड़ दिया और लगा दिया दोस्तों बिल्कुल धर्मेंद्र के स्टाइल में bro kick one two and three, Sheamus match को जीत गए। तो ओल्ड शेमस दोस्तों आज लिटरली हमें वापसी करते हुए नजर आया और काफी फिट भी नजर आए। शेमस की जीत के बाद हम लोगों को देखने को मिला कि बैकस्टेज कोफी जो है जेवियर से बात करते हैं और चीजें सॉर्ट आउट करने की कोशिश करते हैं। ये चीज पूछते हैं कि तुझे ओडिसी जोन से शायद कोई परेशानी है। जेवियर कहते हैं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन शायद से वो बिगी को रिप्लेस कर रहा है।
कोफी कहते हैं नहीं ऐसा नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, दिमाग से निकाल दे। हम लोग देख रहे हैं यहाँ चैड गेबल की खुशी, चैड गेबल खुश हो चुके हैं कि आईवी नाइल उनकी टीम में जुड़ चुकी है और वहां दोस्तों इन सभी ने शील्ड के जैसे टॉन्ट किया है और गाइस खुद को अमेरिकन मेड बताया है। हम लोग देख रहे हैं दोस्तों अब अमेरिकन मेड की न्यू सुपरस्टार यानी कि दोस्तों आईवी नाइल का मैच, जो कि अपनी ओल्ड फ्रेंड यानी कि मैक्सिम डुप्री को फेस करती है। मैक्सिम डुप्री ने शुरू में काफी तगड़ा पीट दिया आईवी नाइल को, लिटरली I was shocked कि इतना अच्छा कैसे परफॉर्म कर रही है वहां मैक्सिम डुप्री। लेकिन वहां जब आईवी नाइल पीटने लगती है एकाएक लाइट्स हो जाती है ब्लैक और गाइस ब्लैक आउट होने के साथ वहां दिखाई देती है हम लोगों को सिस्टर एबिगेल यानी कि दोस्तों अपनी निकी क्रॉस, जो कि अटैक कर देती है आईवी नाइल के ऊपर। और इसी दौरान दोस्तों जो हमारे अपने क्रीड ब्रोज है और गाइस जो चैड है वो भी रिंग के अंदर आ जाते हैं, जिन्हें टेक आउट करते हैं एरिक रोवन, जो गेसियन, बाकी के मेंबर्स। इस दौरान चैड गेबल को दोस्तों एक तगड़े वाला सिस्टर एबिगेल लगा अंकल हाउडी की तरफ से। और गाइस इस तरीके से पर्टिकुलर सेगमेंट हुआ है खत्म। हम लोग देख रहे हैं सीएम पंक की एंट्रेंस। सीएम पंक दोस्तों गले में स्ट्रैप डालकर आ रखे थे और सब लोग जान चुके थे क्या चीज वो कहने वाले हैं। सीएम पंक कहते हैं सबसे पहले तो ऑडियंस को गच कर देते हैं, वो चीज़ कहते हैं कि आपके जो पैंथर्स है, एनएफएल की टीम है, वो जीती है, उसके लिए कॉन्ग्रेचुलेशन, लोग खुश हो जाते हैं, गच हो जाते हैं लोग। उसके बाद सीएम पंक ये चीज़ कहते हैं कि चूंकि आप लोगों ने गले में देखा है मैंने क्या बांध रखा है, बात इतनी सी है कि ड्रू मैकिंटायर मेरे से ऑब्सेस्ड है, ब्रेसलेट लेके बांध कर घूमता है मेरी वाइफ का, और कहीं ना कहीं वो मुझसे ऑब्सेस्ड है, मुझसे जुड़ा हुआ है, तो क्यों ना पूरे तरीके से जोड़ा जाए। मैंने बात की और ये कंफर्म है बैश इन बर्लिन में इकतीस अगस्त को जो मैच होगा होगा एक स्ट्रैप मैच, और कॉर्नर पर इसमें टच करना होता है, चारों कॉर्नर को आपस में बंधे रहते हैं, लेकिन उसलिए मैं नहीं लड़ रहा हूं ये मैच, मैच लड़ रहा हूं ताकि मैं स्ट्रैप से उसकी चमड़ी उखाड़ सकूं। इस दौरान दोस्तों ड्रू की एंट्री हो जाती है। ड्रू ये चीज़ कहते हैं कि वो स्ट्रैप मैच के लिए तैयार है, वो एक्सेप्ट करते हैं चैलेंज को, लेकिन वो रिंग में आकर फोड़ने को तैयार है पंक को, अगर पंक को स्ट्रैप बाहर छोड़ दे। पंक कहते हैं स्ट्रैप बाहर फेंक देंगे अगर वो ब्रेसलेट उन्हें दे दे तो। ब्रेसलेट नहीं दोस्तों, बैंड है बेसिकली। <laughs> तो हमें क्या चीज़ देखने को मिलती है कि जो हैंड बैंड रहता है उस पर दोस्तों मैकेंटायर कहते हैं कि मैं बैंड अंदर फेंकूंगा, तू स्ट्रैप पकड़े रखेगा, मैं जानता हूँ कितना चलाक है तू, तो ऐसे में रिंग के अंदर तो नहीं आने वाला, लेकिन हाँ एक चीज़ श्योर है कि बैश इन बर्लिन में तू ना ही ये बैंड ले जा पाएगा और गंदे तरीके से पीटेगा भी। तो यहाँ दोस्तों मैच कंफर्म हो चुका है बैश इन बर्लिन में, जो कि अब एक स्ट्रैप मैच होने वाला है। रूमर्स ट्रू थे। हम लोग देख रहे हैं दोस्तों यहाँ अपनी लिव एंड डॉम की तरफ से चुम्मा चाटी एक दूसरे को चूम रहे, चीज़ बता रहे हैं कि वो क्या सोचते हैं। और यहाँ डॉम जो है ये चीज़ कहते हैं कि वो सोचते हैं कि डेमियन जो है हमेशा से उन्हें दबाता रहा है और आज वो उन्हें एक सिंगल्स कंपटीशन में फेस करना चाहते हैं। डॉम ने ये चीज़ भी कही कि इस पर्टिकुलर मैच के अंदर Judgment day का कोई भी मेंबर नहीं आने वाला है, तो मैन टू मैन फाइट होगी। तो मैं तो काफ़ी शौक था कि इस तरीके के चैलेंज यहाँ डॉम दे चुके हैं। जिसके बाद हम लोगों ने देखा है the new day Versus Karrion Kross and AOP के बीच में six man tag team match. Odyssey Jones दोस्तों साथ में थे, तो मैच के अंदर दोस्तों ओडिसी जोन्स जो है काफी अच्छा परफॉर्म करते हैं एंड जैसे में, जहां कोफी जब टैग देने जाते हैं ओडिसी जोन को तो गाइज जेवियर भी खड़े थे, जेवियर को दोस्तों टैग नहीं दिया उन्होंने, ओडिसी जोन को दे दिया, जिस पर जेवियर वुड का बिल्कुल दोस्तों मूड खराब हो जाता है, लेकिन फिर भी वो लड़ते हैं। ओडिसी जोन एंड में ब्लैक होल स्लैम लगाते हैं एओपी के एक मेंबर को और पिनफॉल ले लेते हैं। इस तरीके से the new day जीत जाती है। हम लोग देख रहे हैं दोस्तों अब एक और सेगमेंट जो कि गाइस द मिस का था, और सच्ची बात बताऊं ये जो बैक स्टेज सेगमेंट था सबसे फेवरेट था मेरा। द मिस ने क्या चीज कही कि देखो एडम पियर्स से बात कर रहे थे, एडम पियर्स कह रहे थे तुमने आज मैच मांगा है, नो डीक्यू मैच रीड के खिलाफ, तुम क्या सोच रहे हो, रीड को मैं निकालने वाला था। द मिस कहते हैं निकालने की जरूरत नहीं है, बात इतनी सी है, उसने मेरे भाई को मारा है, मेरे ज्यादा दोस्त नहीं है, लेकिन आर ट्रुथ मेरा सच्चा मित्र था और उसका बदला मैं आज लेकर रहूंगा। तो इस तरीके से दोस्तों मैच बिगिन होता है। नो डीक्यू मैच था, चेयर का यूज करते हैं द मिज, और गाइज एक जगह पर कैंडोस्टिक का यूज कर रहे होते हैं जहां रीड ने कैंडोस्टिक टांग से ही तोड़ दिया, उसके बाद उन्हें गंदे तरीके से फोड़ा वहां कैन के साथ, और फिर गाइज उन्हें सुनामी लगाई, और सुनामी लगाने से पहले उन्हें दोस्तों टेबल के ऊपर भी उन्होंने फोड़ा और उसके बाद दोस्तों सुनामी लगाई वन टू एंड थ्री। यहाँ रीड जीत गए, लेकिन उसके बाद रीड का फिर से स्विंग हो जाता है माइंड, और गाइज वो जाते एक और सुनामी के लिए, लेकिन इस बार चीजें चेंज हुई। वहां दोस्तों उन्हें उनका मैच मिल गया। वहां दोस्तों ब्रॉन स्ट्रोमैन की एंट्री होगी, ब्रॉन स्ट्रोमैन आए जिन्हें देख दोस्तों रीड के छक्के छूट गए। वहां दोस्तों रीड ने सुनामी नहीं लगाई और सेगमेंट खत्म हो गया। तो यहां दोस्तों नेक्स्ट वीक के लिए हमें पता चल चुका है मे बी डब्ल्यू वाले ब्रॉन वर्सेस रीड रखेंगे। शेमस का फिर से दोस्तों काइजर के साथ आमना सामना हो रहा है बैक स्टेज। काइजर ये चीज कहते हैं कि आज जब वो मेन इवेंट में जीत जाएंगे तो आगे जाकर वो शेमस की धज्जियां उड़ाएंगे। शेमस कहते हैं कि मुझे काफी ज्यादा मजा आने वाला है मेन इवेंट में, जहां मैं तुझे आर के पड़ते हुए देखूंगा। यहाँ दोस्तों ब्रेकर की तरफ से सेगमेंट देखने को मिल रहा है, वो ये चीज कह रहे हैं कि आईसी चैंपियन है और आ, मुझे पता चला एक टूर्नामेंट रखी है एडम पियर्स ने। अरे बात इतनी सी है, इसमें नुकसान एडम पियर्स का भी, क्योंकि जो भी जीतेगा, जो भी उस टूर्नामेंट को जीतेगा वो मुझसे स्पीयर खाएगा और इसमें पूरा पूरा दोष मुझे ही जाएगा। इसके बाद दोस्तों वो सेगमेंट देखने को मिल रहा है जिसका बेसब्री से इंतजार था। यहां दोस्तों मैच बिगन हो चुका है डॉम एंड डेमियन का, लेकिन मैच से पहले दोस्तों डेमियन पर अटैक हो जाता है, जजमेंट डे वाले उन पर धावा बोल देते हैं, लेकिन डेमियन को पता था तो डेमियन ने सभी को फोड़ दिया। इवन गाइस फिन बैलर को बिल्कुल डिस्ट्रॉय करने वाले, लेकिन बीच में फिर से आ जाते कार्लिटो, फिर कार्लिटो को फोड़ते हैं, जेडी को फोड़ते हैं। इन द मीन टाइम दोस्तों हमें चीज देखने को मिलती है कि वहां जो डॉम है उन्हें घेर लेते हैं हमारे टेरर ट्विंस, पीछे से रिया रिप्ली भी आ जाती है। इससे पहले कि गाइस वहां डॉम को फिनिशर लग पाता रिया रिप्ली का अनाउंसर टेबल के ऊपर, वहां लीव आ गई चेयर के साथ, उन्होंने रिया के ऊपर हमला कर दिया और अंदर दोस्तों पूरा का पूरा जजमेंट डे जो है डेमियन प्रीस्ट के ऊपर चढ़ जाता है, डेमियन की पिटाई की जाती है, उन्हें रोप के सहारे दोस्तों वहां कुछ इस तरीके से बांधा जाता है और रिया रिप्ली को दोस्तों लिव डिस्ट्रॉय करते हुए नजर आती है। वादा किया था लिव ने कि ऐसा वो करेगी और गाइज उन्होंने किया भी। वहां रिया को बहुत गंदे तरीके से फोड़ा गया।
अंदर दोस्तों जो हमारे अपने डेमियन प्रीस्ट है उन्हें कुडोग्रा भी लगता है, साथ ही साथ दोस्तों वहां जो डोमिनिक मिस्टीरियो उन्होंने अपनी स्प्लैश लगाई है और रिया रिप्ली को दोस्तों ऑब्लिवियन लगा लिव की तरफ से, बिल्कुल डिस्ट्रॉय कर दिया टायर ट्विंस को। और नंबर गेम होने के चलते दोस्तों ये दोनों कुछ कर भी नहीं पाते हैं और इस तरीके से ये पूरा का पूरा जजमेंट डे इनके ऊपर टॉन्ट करता है। फिर उसके बाद एक बैक स्टेज सेगमेंट भी देखने को मिलता है जहां हमें एक चीज़ देखने को मिलती है कि गाइज जो जजमेंट डे है वो यही चीज़ कहती है कि देखो तुम हमें पीटने आए थे लेकिन हमने तुम्हें ही पीट दिया, और कुछ वैसे बैश इन बर्लिन में होने वाला है, खून की नदियां बहने वाली है। In the mean time Liv Morgan ने ये चीज़ कही कि तुम डॉम की मर्दानगी पे सवाल उठाती हो रिया, तुमने इसे मर्द नहीं बनाया, पहले से मर्द था। और रही बात मेरी, मैं तुम्हें तुम्हें अपनी कुतिया बनाऊंगी इस बारी बैश इन बर्लिन में। इसके बाद दोस्तों इन्होंने किस भी किया और सेगमेंट हुआ खत्म। तो आज पूरे तरीके से दोस्तों जजमेंट डे को फोड़ा गया, जिसके बाद दोस्तों हम लोगों ने देखा है समय main event of the evening, जिसके अंदर टैग टाइटल्स दाव पर थे। यहाँ दोस्तों अल्बा एंड फायर दोस्तों अपना जो है टाइटल डिफेंड कर रही थी। अल्बा फायर एंड डॉन का दोस्तों जो चैंपियनशिप था यहाँ दाव पर था और उनके सामने दोस्तों शेना बेजलर स्टार्क की टीम थी और दूसरी टीम थी damage control. Match was good और इसके अंदर दोस्तों एंड में हमें चीज देखने को मिली कि जो अल्बा फायर एंड आयला डॉन है मैच में रिटेन करेगी। काफी अच्छा मैच था। फिर उसके बाद जे उसो की तरफ से पाइप बम देखने को मिला। जे उसो ये चीज कहते हैं कि सेमी जो है वो खुद को रिन्यू करने गया है, खुद को फिर से जगाने गया है और इस वक्त चूंकि हम टैग टाइटल्स के पीछे पड़ रहे थे, अब मैंने अपना माइंड जो है शिफ्ट कर लिया है दूसरी ओर। मैं उस टूर्नामेंट का पार्ट होने वाला हूं जो कि आईसी चैंपियनशिप के लिए होने वाली है नेक्स्ट वीक से, और मैं जल्द होऊंगा आईसी चैंपियन यीट। तो गाइस यहां जे उसो ने अपना फोकस बिल्कुल चेंज कर दिया है। All I can say on Jey Uso के जे उसो दोनों ही स्टोरी लाइन से भागने की कोशिश कर रहे हैं। ना ही दोस्तों स्मैकडाउन में जाकर अपने भाई की मदद कर रहे हैं, ना ही दोस्तों आज उन्होंने रिया रिप्ली की हेल्प की जब उनकी पिटाई हो रही थी। इवन लोग भी दोस्तों वहां येट येट चिल्ला रहे थे। तो यही चीज दोस्तों फैंस ने भी नोटिस की है। और गाइज शायद से जे उसो को किसी तरीके एक्सक्यूज मिल चुका है कि गाइज वो दोनों ही स्टोरी लाइन से दूर जा रहे हैं और ब्रॉन ब्रेकर के पीछे बढ़ रहे हैं। वेल जे उसो के दिमाग में क्या चल रहा है वो तो मुझे नहीं पता, लेकिन एक चीज श्योर है कि अभी जाकर वो tribal chief the OTC original tribal chief Roman Reigns को ज्वाइन नहीं करने वाले हैं और अब वो ब्रॉन ब्रेकर के पीछे जाने वाले हैं। हम लोग देख रहे हैं दोस्तों अब main event of the evening. Main event of the evening से पहले दोस्तों डब्ल्यू वालों ने कंफर्म कर दिया है next week Braun Strowman versus Reed होगा। साथ साथ uh, ये जो टूर्नामेंट है ये भी बिगन होगी। इसके अलावा दोस्तों जो हमारे अपने पैट मैकेफी है वो छुट्टी पर जाने वाले हैं और अब वो अगले पांच महीने तक नहीं दिखाई देने वाले, क्योंकि वो अब फुटबॉल में जाकर शायद से कमेंट्री वमेंट्री करने वाले हैं। हम देख रहे हैं main event of the evening जो कि था Randy Orton versus Kaiser. Match was absolutely good. इसके अंदर दोस्तों होता क्या है जैसे में कि गाइस जो हमारे अपने रैंडी ऑर्टन है बिल्कुल तोड़ रखे थे काइजर को और काफी डिस्ट्रॉय कर रहे थे, लेकिन गंथर आ जाते हैं, फिर काइजर पकड़ बना लेते हैं गंथर के डिस्ट्रैक्शन की वजह से वहां काइजर पकड़ बना लेते हैं, लेकिन जो होना था वो होता है। एंड में आर क्यों लग जाता है काइजर को वन टू एंड थ्री और गाइस रैंडी जीत जाते हैं। इसका रैंडी कॉल आउट करते हैं गंथर को और लड़ते लड़ते दोस्तों आपको आपने देखा होगा अगर रॉ को रॉ ऑफ एयर चली गई, लेकिन एक्चुअल में क्या हुआ उसके बाद दोस्तों रैंडी ऑर्टन ने एक आरकेओ लगाया है गंथर को, आप इस तस्वीर में देख सकते हैं आरकेओ लगाया है और उसके बाद दोस्तों उन्होंने चैंपियनशिप उठाई और अपने वेस्ट के ऊपर लगाई। तो रैंडी ऑर्टन ने दोस्तों रॉ के ऑफ एयर भी कहीं ना कहीं स्क्रू कर दिया है गुंथर को। और गाइस ओवरऑल अभी तक जितना देखने को मिल रहा है गंथर पर भारी पड़ रहे हैं। तो गाइस रैंडी ऑर्टन ने आरकेओ लगाया ऑफ एयर जाने के बाद गंथर को। इसी बात पर वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। वीडियो आज की इतनी थी। वेल दोस्तों आज तक इतना ही, धन्यवाद, शब खैर।